कार्तिक के महीने में दसवीं तिथि को जो तुलसी की डंडी को घी में भिगोकर अपनी कामना कर कर भगवान के सामने दिए में रखकर जला देता है, दिए की तरह उससे आरती उतार देता है, कहते हैं उसका जन्म दूसरी बार पृथ्वी पर नहीं होता, वो भगवान के गोलोक धाम में जिंदगी भर के लिए विराजमान हो जाता है। जिंदगी भर के दीप की तरह। विष्णु पुराण किस किसने सुनी है? हाथ उठा। विष्णु पुराण का पांचवा अंश कार्तिक खंड वर्णन करता है, या स्कंद पुराण का कार्तिक खंड को उठा लीजिए, वो वर्णन करता है।
ये उपाय आप जरूर करिए। सूखी तुलसी का ये उपाय बहुत ही लाभदायक है। जय कृष्ण भगवान की जय। भगवान के सामने जला के रख देते हैं।
चौबीस तरह के दिए होते हैं। कितने तरह के? चौबीस तरह के दीप होते हैं। उस दीप में सर्वाधिक श्रेष्ठ दीप होता है तुलसी दल का, तुलसी की डंडी से जो प्रकट किया है।
सूखी तुलसी को इसे हमारे भगवान थोड़ी पकवा रहे हैं, लगा रहे हैं।
बत्तियों का भी क्रम है, एक लंबी बत्ती होती है, एक गोल बत्ती होती है, होती कि नहीं होती? लंबी और गोल। ये वाला स्पीकर बंद है, बार बार बंद हो रहा है, बार बार चालू हो रहा है, उसको देखिए जरा। बत्ती एक गोल होती है, एक लंबी होती है।
बस बस
गोल बत्ती और लंबी बत्ती में अंतर होता है, बहुत जमीन आसमान का अंतर है, बहुत ध्यान देना इसका। गोल बत्ती किस किस देव देवी देवता पे लगती है और लंबी बत्ती किस किस देवी देवता पे लगती है, तो स्कंद पुराण और विष्णु पुराण दोनों कहती है जो लंबी बत्ती होती है वो पितरों की जगह पर, पूर्वजों की जगह पर, पूर्वजों की जगह पर, बड़ के पेड़ के नीचे, पीपल के पेड़ के नीचे लंबी बत्ती का प्रमाण है। किसी देवी के स्थान पर, जो देवी की पूजन करते हैं, जगदम्बा की पूजन करते हो, पार्वती की करते हो, लक्ष्मी की करते हो, कुल देवी देव देवी का स्मरण करते हैं, वहां लंबी बत्ती का प्रमाण। और जो गोल बत्ती होती है वो गोल बत्ती का प्रमाण किसी हनुमान मंदिर, राम मंदिर, शिव मंदिर, जितने देवताओं के मंदिर है वहां पर गोल बत्ती का प्रमाण।
ये उपाय आप जरूर करिए। सूखी तुलसी का ये उपाय बहुत ही लाभदायक है। जय कृष्ण भगवान की जय।
लंबी बत्ती देवी के स्थान पर इसलिए जलाई जाती है क्योंकि देवी वंश की और लक्ष्मी की वृद्धि करती है, तो लक्ष्मी और वंश बड़ा होना चाहिए, लंबा होना चाहिए।
कृष्ण भगवान के सामने जला के रख देते हैं। श्री शिवाय नमस्ते।
और देवता के सामने गोल बत्ती इसलिए लगाई जाती है कि हमारा मन, ये चित्त, ये वृत्ति आपके चरणों में टिकी रहे और एक दिन हम भी वैकुंठ का वास करें, इसलिए गोल बत्ती। एक सहस्त्र बत्ती होती है, करें दर्शन कभी, यहाँ पे माताएं बैठ बैठ के बनाती रहती है, सौ बत्ती, एक सौ आठ बत्ती, एक सौ आठ बत्ती बनाकर भगवान के सामने। उसका क्या प्रमाण है? कौन से पुराण में लिखा है कि एक सौ आठ और सहस्त्रावली बत्ती लगाई जाए?
तो स्कंद पुराण में कार्तिक खंड के अंदर स्पष्ट किया गया सहस्त्रावली बत्ती, एक सौ आठ लंबी बत्तियों का जो प्रमाण है, वो कहते हैं कि जिस व्यक्ति ने किसी तीर्थ को ना करा हो, पूरे तीर्थ नहीं गए हो, सारे तीर्थों का स्नान नहीं करा हो, किसी तीर्थ में दर्शन करने से वंचित रह गए हो, तो एक सौ आठ बत्ती की एक बत्ती बनाकर किसी नारायण के मंदिर में, शिव मंदिर में, देवी के मंदिर नहीं, केवल देवता के मंदिर में अगर उसको घी में भिगोकर प्रज्वलित कर दिया जाता है तो सारे तीर्थों के दर्शन का फल उस जीव को प्राप्त हो जाता है। उसको सहस्रा।
जय माता दी दोस्तों, राधे राधे। जैसे कि गुरु जी ने बताया तुलसी के लक, सूखी लकड़ी का महत्व दिया जलाने से कब जलाया जाता है, तो कार्तिक माह के दसवीं तिथि को या कार्तिक माह में हर एक दिन या बृहस्पतिवार के दिन आप लोग जरूर सूखी लकड़ी से दीप प्रज्वलित करें, चाहे कृष्ण मंदिर में, चाहे राम मंदिर में, चाहे अपने घर के मंदिर में, जहाँ हो सके आप जरूर प्रज्वलित करें। तुलसी की छोटी छोटी डंठली को तोड़ लें, पाँच सात ग्यारह, उसको रुई में ऐसी तरह लपेट लें जैसे आप देख रहे हो हम कर रहे हैं। फिर उसको घी में डुबो दीजिए। घी में डुबोने के बाद में उसको फिर आप एक कटोरी में या एक कोई दीपक मिट्टी हो जैसे भी कुछ हो उसमें आप रखकर प्रज्वलित कर दें। कृष्ण भगवान को, राधा रानी को, लड्डू गोपाल को, नारायण लक्ष्मी को इसको दिखाइए, इससे उनकी आरती करिए। ये करने से कार्तिक माह में आपके यहाँ धन लक्ष्मी की कभी कमी नहीं होगी। और तुलसी जो कि विष्णु भगवान को बहुत प्रिय है, तो कार्तिक माह में हो सके तो आप जरूर करिएगा ये। और ख़ास करके किसी दिन ना कर पाए तो दसवीं तिथि को आप लोग जरूर करिएगा इसको, ये उपाय को। और नहीं तो कार्तिक माह में बृहस्पतिवार के दिन लगाइए, दसवीं तिथि को लगाइए, ऐसे कई तिथियां हैं, एकादशी को लगाइए, तो आप लोग जरूर करिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।